नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India. मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। शुरुआत करेंगे उत्तराखंड की खास खबरों की। हल्द्वानी पहुंचे कांग्रेस के राज्यसभा सांसद प्रदीप टम्टा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए एक बार फिर से राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री एवं कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव हरीश रावत को उत्तराखंड में आगामी 2022 के विधानसभा चुनाव के लिए सीएम का चेहरा घोषित करने की मांग की है। राज्यसभा सांसद प्रदीप का कहना है कि हरीश रावत उत्तराखंड की राजनीति के सबसे बड़े और लोकप्रिय नेता हैं। ऐसे में उनके चेहरे पर चुनाव लड़ने से कांग्रेस को जरूर इसका लाभ मिलेगा। अगर चेहरा नहीं घोषित किया जाता है तो कार्यकर्ताओं और जनता में भ्रम की स्थिति पैदा होगी। प्रदीप ने कहा है कि हरियाणा के अंदर भी कांग्रेस के सबसे लोकप्रिय चेहरा भूपेंद्र हुड्डा को मुख्यमंत्री का चेहरा देर से घोषित किए जाने पर कांग्रेस को सत्ता से बाहर रहना पड़ा। और वहीं कोरोना काल और कोहरे के बावजूद हरिद्वार में मकर संक्रांति के पावन पर्व पर हर की पैड़ी के शाही अन्य घाटों पर श्रद्धालुओं ने स्नान किया है। साथ ही आस्था में कोई कमी नहीं देखने को मिली है। श्रद्धालु सुबह से ही गंगा स्नान के लिए स्नान घाटों पर पहुंचने लगे हैं और स्नान कर रहे हैं। वहीं कोरोना के चलते इस बार श्रद्धालुओं की संख्या कम दिख रही है। kedarnath dhaam में हुई बर्फबारी के बाद केदारपुर में हर तरफ बर्फ ही बर्फ नजर आ रही है। kedarnath dhaam में तीन फीट तक बर्फ जम चुकी है। 16 नवंबर को kedarnath के कपाट बंद हुए थे। बर्फबारी उससे पहले ही शुरू हो गई थी। बर्फबारी की वजह से kedarnath dhaam में पुनर्निर्माण कार्य भी बंद कर दिए गए थे। पहाड़ों की रानी mussoorie के पास जौनपुर, जौनसार व रवाई घाटी में माघ के महीने में मनाए जाने वाले मरोज त्यौहार शुरू हो गए हैं। इस त्यौहार में हर गांव के घर घर में कई तरीके के पकवान बनाए जाते हैं। मरोज का त्यौहार कई पीढ़ियों से मनाया जा रहा है, जिसमें इस त्यौहार को गांव से बाहर रहने वाले सभी लोग अपने घर आ जाते हैं। वह इस त्यौहार को बड़े ही धूमधाम के साथ मनाते हैं और जश्न भी मनाया जाता है।
दसों पीढ़ी से इस त्यौहार को मनाया गया है। ये हमारा एक बहुत ही खुशी का त्यौहार है, जिसमें कि पूरे गांव वाले रिश्तेदार बुलाए जाते हैं और उनको इकट्ठा करके एक एक टुकड़ी शगुन, अपनी जो लोकल भाषा है उसमें मैं बोल रहा हूँ कि एक एक टुकड़ी शगुन और रोटी खिला देते हैं। ये हमारे लगभग जैसे इधर नैनबाग साइड में भी ज़्यादा मनाते हैं इसको, तीर्थ साइड भी, और हमारे इस कैम्पटी क्षेत्र में भी। इससे यह होता है, हमारी जो नेक्स्ट पीढ़ी है, छोटे-छोटे बच्चे हैं, हमारे इस रिवाज के मुताबिक उनको भी आगे सीखने के लिए मिलता है कि हम लोग कैसे गांव में एक साथ प्यार प्रेम एकजुट होकर के हमारा ये कल्चर बने रहे और हमारी ये संस्कृति बने रहे और आपस में प्यार प्रेम की भावना बने रहे।
नैनीताल के लालकुआ में वन विभाग ने आरा मशीन पर छापा मारा है, जहां छापेमारी के दौरान अवैध शीशम और सागौन के 20 गिल्टे बरामद किए गए हैं। वहीं वन विभाग ने इस आरा मशीन को सीज भी कर दिया है। मालिक के खिलाफ भी वन अधिनियम के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। ये कार्रवाई डौली रेंज के वन क्षेत्र अधिकारी अनिल जोशी के कहने पर की गई है। उन्होंने बताया है कि अवैध गिल्टे कहां से आए हैं, किसके हैं, इसकी भी गहनता के साथ जांच की जा रही है। फिलहाल बरामद गिल्टे दो से तीन साल पुराने बताए जा रहे हैं। ये किस रेंज के हैं, इसकी भी जांच की जा रही है। उन्होंने कहा है कि इस मामले में जो दोषी पाया जाएगा उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई यहां पर की जाएगी।
एक आरा मशीन में छापा मारा गया था, जिसमें कि 20 लकड़ी के लॉक्स पाए गए थे। उन लोगों के अवैध पाने पर और आरा मशीन के परिसर में पाए जाने पर आरा मशीन को भी सीज किया गया है और एक ट्रैक्टर जो ट्रैक्टर मौके पर जो ट्रैक्टर ट्रॉली थी उसको भी सीज किया गया है।
लालकुआ कांग्रेस के वरिष्ठ नेता एवं जिला प्रवक्ता हरेंद्र सिंह ने प्रेस वार्ता कर कहा है कि कांग्रेस ही किसानों की सच्ची हितैषी है। उन्होंने कहा है कि 2022 के विधानसभा चुनाव कांग्रेस पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत के नेतृत्व में लड़ेगी और हरीश रावत ही कांग्रेस के मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार होंगे। उन्होंने कहा है कि प्रदेश में कांग्रेस 50 सीटों पर विजय हासिल करेगी। ये अपने आवास पर उन्होंने कहा कि केंद्र की बीजेपी सरकार हर मोर्चे पर फेल है और सिर्फ भाषणबाजी से ही जनता को गुमराह कर रही है। इस दौरान वो कांग्रेस की गुटबाजी को लेकर भी बोले। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस में किसी तरीके की गुटबाजी नहीं है और सभी कांग्रेस कार्यकर्ता 2022 के विधानसभा चुनाव में अभी से ही पूरी निष्ठा और लगन के साथ लगे हुए हैं।
सबसे बड़े चेहरे के रूप में अगर आप बात करेंगे तो इस वक्त सबसे लोकप्रिय चेहरा जो है वो पूर्व मुख्यमंत्री, कांग्रेस के महासचिव, पंजाब के प्रभारी आदरणीय हरीश रावत जी का चेहरा है। क्योंकि पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय नारायण दत्त तिवारी जी के स्वर्ग में जाने के बाद अगर हमारे पास कोई चेहरा इस उत्तराखंड में है तो हरीश रावत जी का चेहरा विकास पुरुष के रूप में जाना जाता है। उन्होंने अपनी कार्यकाल में बहुत सारी योजनाओं को अंजाम दिया। दूसरा यह है कि यहाँ पर जो है हाईकमान को तो एक भी मिनट देरी नहीं करनी चाहिए। श्रीमती सोनिया गांधी जी को, हमारे नए प्रभारी देवेंद्र यादव जी को मैं विनती और प्रार्थना करना चाहता हूँ कार्यकर्ताओं की ओर से, एक मिनट भी इसमें देरी न करें, हरीश रावत जी को सीधे सीधे यहाँ पर 2022 के लिए चेहरा घोषित कर दें और उनके नेतृत्व में हम कार्यकर्ता अपना काम में लग जाएं और धीरे धीरे सब लोग मिल करके यहाँ पर काम करेंगे। प्रदेश में कोई गुटबाजी जैसी चीज़ नहीं है, सब लोग मिल करके कांग्रेस के लिए काम कर रहे हैं। और 2022 में जनता ने मन बना लिया है कि कांग्रेस को कम से कम 50 सीटों से यहाँ पर जिताना है, लेकिन हरीश रावत जी का चेहरा आगे होता है तो जनता और कार्यकर्ता दोनों में भारी जोश और उत्साह होगा यहाँ पर।
उत्तराखंड में कोरोना वायरस के 209 नए मामले सामने आ गए हैं। इन दिनों मामलों के सामने आने के बाद राज्य में संक्रमितों की संख्या चौरानवे हजार के पार हो गई है। खबर के मुताबिक बीते 24 घंटे में कोरोना के कारण चार मरीजों की मौत भी हो गई है। प्रदेश के स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी बुलेटिन के अनुसार 209 संक्रमित मिलने के साथ ही प्रदेश में कोरोना वायरस संक्रमितों की संख्या बढ़कर चौरानवे हो गई है। ताज़ा मामलों में से सर्वाधिक सत्तानवे देहरादून जिले में है, नैनीताल में 45, हरिद्वार में 19, ऊधम सिंह नगर में 10 मरीज मिले हैं। इसके अलावा बुधवार को प्रदेश में चार और मरीजों ने दम तोड़ दिया है। आपको बता दें कि महामारी से अब तक प्रदेश में 1500 से ज्यादा मरीजों ने अपनी जान गंवा दी है। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। बने रहिए Newz World India के साथ। नमस्कार।